हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। तो बहुत सारे बच्चे जो इस क्लास में ट्वेल्थ में हैं इस बार, और उनके दिमाग में बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है कि क्या मैं ट्वेल्थ में होते हुए नेक्स्ट अब हमें सीयूईटी का एग्जाम देना है तो कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या ये कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। तो भाई ये जो डाउट है आप सभी ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स का, ये होने वाला है दूर। क्यों होने वाला है दूर? क्योंकि मैं बताऊंगा पूरी स्ट्रैटेजी कि कैसे ट्वेल्थ के साथ आप क्या कर सकते हैं, सीयूईटी को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो बहुत सारी जानकारी जो आपको नहीं पता है, सबसे पहले तो उसको हम क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहली चीज तो क्या है कि भाई बोर्ड एग्जाम्स है आप सभी के ट्वेल्थ में, और उसके कारण आपको टेंशन है, डबल प्रेशर है। एक तो बोर्ड एग्जाम का प्रेशर है कि भाई यहाँ भी हमको क्या है बहुत अच्छा परफॉर्म करना है, और फिर सीयूईटी हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, क्या करें कैसे करें। तो बहुत सिंपल सा काम है। देखो सबसे पहले तो समझ लो दो तीन चीजें। दो तीन चीजें क्या समझना है कि जो सीयूईटी एग्जाम होने वाला है इन फ्यूचर, जो आप अब देने वाले हैं 2023 में, तो भाई सीयूईटी एग्जाम में जो सिलेबस है वो ट्वेल्थ का ही है, है ना। यानी कि आपको एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी है कि इलेवेंथ का भी रिवाइज करना है या कुछ करना है। जो बाकी के अदर एग्जाम्स होते हैं ना, कंडक्ट होते हैं, जैसे जेई हो गया, नीट हो गया, या बाकी के एग्जाम्स जो हो रहे हैं उसमें हमें पुराने सिलेबस को भी एक बार रिवाइज करना होता है। लेकिन सीयूईटी की अच्छाई क्या है कि यहाँ सिर्फ आपको ट्वेल्थ पर ही फोकस करना है, सिलेबस भी आपका पूरा ट्वेल्थ क्लास का होने वाला है। तो सबसे पहले तो आपको अभी ध्यान देना है बोर्ड एग्जाम पे, है ना। बोर्ड एग्जाम पे ध्यान देने के बाद धीरे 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 हम सीयूईटी पे जाएंगे। कैसे जाएंगे? बोर्ड एग्जाम में मार्किंग होती है कैसी, स्टेप बाय स्टेप मार्किंग होती है। तो आपको लॉन्ग क्वेश्चंस भी बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना अभी किसके लिए, ट्वेल्थ क्लास या बोर्ड क्लास के लिए। फिर सीयूईटी के एग्जाम में आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चंस नहीं आते हैं, सीधे आपके एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है। तो उसके लिए क्या करना है, अगर आपका बेस क्लियर हो जाएगा तो हर चीज आप क्या कर सकते हो, इजीली कर सकते हो। तो सबसे पहले तो हमें ट्वेल्थ के लिए प्रिपेयर करना है ना। यहाँ सारी चीजें हमें लॉन्ग थ्योरेटिकल आंसर में पहले सबसे पहले क्या कर लेना है, अपने आप की मास्टरी हासिल कर लेनी है। उसके बाद आपको कैलकुलेशंस वगैरह पे भी फोकस करते रहना है। क्यों करते रहना है? क्योंकि वहां पे सीयूईटी के एग्जाम में तो आपको कैलकुलेशन के बेसिस पे क्वेश्चंस करने होंगे, है ना। तो बोर्ड एग्जाम्स के लिए पहले आपको प्रिपेयर करना है, सीयूईटी आपका रिवीजन हो जाएगा एक प्रकार से। सीधी सीधी बात यह है, आपको क्या करना है, बोर्ड एग्जाम में स्टेप बाय स्टेप मार्किंग होती है, तो फुल आंसर की प्रैक्टिस अभी स्टार्ट में करनी है, ठीक है ना भाई। इसके बाद कैसे क्या क्या यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ और सीयूईटी में अलग अलग हमको करना है, तो उसमें बेसिक्स जो अलग करना है। सबसे पहली चीज है टाइम डिवाइडेशन। टाइम डिवाइडेशन मतलब हमें अपना टाइम डिवाइड करके काम करना है। टाइम मतलब ऐसा नहीं कि भाई एक दिन में 24 घंटे हैं जिसमें से हमने 10 घंटे अपना काम कर लिया, बाकी के 14 घंटे बचे हैं तो उसमें स्कूल भी देखना है, ट्वेल्थ की हमें बोर्ड की तैयारी करनी है और एक दो घंटे सीयूईटी करना है। नहीं, अभी ऐसा कुछ नहीं करना। सबसे पहले हम शुरुआत अपने बोर्ड एग्जाम से ही करने वाले हैं। कैसे करेंगे इसको, हमने तीन फेज में रख के रखा है। फर्स्ट फेज जो है आपका क्लास स्टार्ट हुई जुलाई टू दिसंबर, जो आपका ट्वेल्थ स्टार्ट हो जाएगा, है ना। सो उसमें आपको क्या करना है कि आपको अपने चैप्टर वाइज Preparation करना है बोर्ड के हिसाब से। फुल टू चैप्टर की Preparation करेंगे बहुत अच्छे से, और लॉन्ग आंसर, थ्योरेटिकल आंसर, सारी चीजों को स्टेप बाय स्टेप प्रिपेयर हमें करना है, ठीक है। सारे के सारे जो आपके चैप्टर्स हैं उनके बस आपको डेली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने हैं, उनकी प्रैक्टिस करनी है। ये आप अगर करते रहे तो समझ लीजिए सीयूईटी का काम भी आप यहाँ पे कर रहे हैं। लेकिन फोकस आपका कहाँ होना है, आपका चैप्टर वाइज Preparation पे लॉन्ग और थ्योरेटिकल आंसर्स को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। फिर उस चैप्टर से रिलेटेड कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनको आपको लगा लेना है। बस ये जुलाई से दिसंबर तक का आपका यही शेड्यूल है, कुछ नहीं करना है एक्स्ट्रा, कुछ नहीं करना है, ठीक है, कोई दिक्कत। दिसंबर खत्म होगा, नेक्स्ट आपका सेकंड फेज स्टार्ट हो जाएगा जनवरी से लेके मार्च का, तीन महीने का ये फेज है। इसी में आपका यहाँ पर एग्जाम्स होने वाले हैं बोर्ड के। तो भाई ये तो हाई टाइम है और तेजी से हमें अपनी तैयारी बोर्ड की करनी है, बिल्कुल वही करना है, कुछ नहीं करना है, हमें रिवीजन करना है, रिवीजन करना है, रिवीजन करना है। किसका रिवीजन करना है? अपने ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस का, केवल रिवीजन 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 रिवीजन, ताकि हम फोकस किस पे कर पाए, अपने बोर्ड एग्जाम्स पे फोकस कर पाए, है ना। तो रिवीजन करना है बस, यहां पर आपको एनसीईआरटी पे थोड़ा सा फोकस कर लेना है, उनके क्वेश्चंस और उनके सॉल्यूशन को थोड़ा देखना है, ठीक है, रिवीजन और एनसीईआरटी सॉल्यूशन डन, कोई दिक्कत। बस जैसे ही आपके बोर्ड एग्जाम्स हुए खत्म, अब आप फ्री हो गए। किससे फ्री हो गए? आपकी एक टेंशन से, बोर्ड की टेंशन से। अब क्या करना है, अब सीयूईटी का एग्जाम आने वाला है, है कि नहीं? तो उसके लिए अपन ने थर्ड फेज रख के रखा है अप्रैल से लेके जून का, तीन महीने का ये आपका है। और इसमें quick revision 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 revision, कौन सा जो हमने करा था, लेकिन अभी हमने point to point, point wise, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मार्किंग के हिसाब से, लॉन्ग थ्योरेटिकल आंसर के हिसाब से Preparation करी थी। अब क्या करना है, अब हमें बस कॉन्सेप्चुअल देखना है, कॉन्सेप्ट पर फोकस करना है और यहां पर केवल CUET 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 के हिसाब से काम करना है। यहां पर थ्योरी रिवीजन कर लेना है, थ्योरी के क्वेश्चंस कुछ पूछ लिए जाएंगे तो बस शॉर्ट वाले, है ना। और सारे सिलेबस के हिसाब से जो ट्वेल्थ का आपका सिलेबस रहेगा जो आप पढ़ चुके हैं, बस केवल उसको क्या करना है, रिवाइज करना है शॉर्ट वे में, है ना। बेसिक्स हमें उसके क्लियर करनी है, रिवाइज करने हैं और जितने हो सके मॉक टेस्ट या फिर एमसीक्यूज आपको प्रैक्टिस करने हैं। किसके? सीयूईटी के या ट्वेल्थ क्लास के सारे चैप्टर्स के आपको एमसीक्यूज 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 ये सारा प्रैक्टिस करना। और आपने इतना कर लिया तो दावा मेरा है कि सीयूईटी में बेस्ट स्कोर आपका आएगा, आपकी ट्वेल्थ क्लास में आपका बहुत अच्छा बोर्ड एग्जाम में स्कोर आएगा। और भाई दोनों में जो आप चाह रहे हैं सफलता प्राप्त करना, ये अगर इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हो आप करते हो तो दावा मैं दे सकता हूं कि दोनों में आप हाई मार्क्स लेंगे। तो टेंशन हो गई खत्म। अगर नहीं हुई है, अभी भी कोई डाउट बचा है तो बिल्कुल कमेंट कर दीजिए कि सर ये समस्या आ रही है, उसको भी हम दूर कर देंगे। भाई होते किस लिए टीचर, सॉल्व करने के लिए ना प्रॉब्लम, बस वही करना है। तो बस बने रहिए हमारे चैनल पर और नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक क्या करना है, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सीयूईटी की हर छोटी बड़ी जानकारी आपको यहीं पर मिल पाए। तो मिलते हैं अगली जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.